तो गैस मैं हूँ अंकी तौरा आप देख रहे हैं रिस्लिंग फैंस नाइट वाग एंड फाइनली क्यों ने वीडियो आ चुकी है मैंना भी आपको जर्ट बोला इस वीडियो से पहले कि आप लोग अपने क्वेस्टेंस पूछो जितने जल्दी हो सकते हैं तो अभी तक जि आप दियें मैंने इस वीडियो के अंदर लाइक से अब सब्सक्राइब करते हैं अगर आप पहली बाद विजिट कर रहे हैं तो चलिए वीडियो को सुरू करते हैं जो सब जब बहला सवाल है यह आता है कॉंट्रा डीयस की तरफ से और भाई का सवाल है क्या कोडी डिजर् है तो देखो डिजर्विंग में दो मिनिट में एंसर करता हूं लेकिन ब्रॉक को वर्ल्ड चैंपिन बनाना आपको इसेंस बनाता नहीं एंड क्या आपको लगता है यह बुकिंग देखके कि वह चैंप बनेंगे कहीं से नहीं से और डू में भी हो सकते हैं सथ रॉलिंस ज यह जण कर आप समझो तो देंट डिजर्विं है अगर कोई भी चीज प्रॉफिटेबल है तो डिजर्विंग है बस बिसनेस की यही स्राटेजी होती है जो डब्डबी के परसफेंस के परस्पेक्टिव से रहाइस जाए डिजर्वीं तो कोड़ी है अपने इसाफ से बोले रहा था Triple H से कि भाई Ross Macdon बहुत बेटर हो जाएगी चार चांद लग जाएंगे Triple H वैसा क्यों नहीं कर पा रहे हैं तो यह भाई ने बहुत सही सवाल पूछा है मतलब एक टाइम पे लगा था हमें कि यह Triple H के आने से लाइक महोल ऐसे चेंज होगा कि समझी नहीं सकते महोल चेंज हुआ है लेकिन ऐसा नहीं कि बहुत उससे फायदा मिल रहा है सुरुवात में जो एपिसोट्स आयते अच्छे लगे थे लेकिन उसके बाद चीज़े यूजवल होते गए यूजवल होते गए सब्सक्राइब करें अब इसके बीचे का सब्सक्राइब करते हैं इसलिए कुछ खास ऐसे भयंकर होते नहीं देखने को मिला बुकिंग के अंदर तो मेरे सब्सक्राइब क्या तो मेरे रीजन्स यह है अब यह सवाल से मैं आप से पूछ रहा हूं आपके रीजन्स का है आप लोग कॉमेंट करके बदा सकते हैं जो अपना अगला सवाल है वह सरोज अधिकारिकारिका और भाई गयाते हैं इनका कहना है कि रोमन जीत चाते हैं तुम से पोच कर लो इसके बाद रिसल मेन बैकलास में रोमन किसको फेस करेंगे तो बहुत अच्छा सवाल है यहां पर ओपन प्रेडिक्शन ही कर सकते हैं क्योंकि अपडेट नहीं है तो मैं प्रेडिक्शन बता दे रहा हूं अपनी म रोमन रेंज सायद एक टैक्टी मैच में आ जाया है रोमन एंड उसोज वर्सेस सेमी जन केविन ओवन्स एंड कोडी डोट्स यह मेरी प्रेडिक्शन है इसका कोई सरपैर नहीं है बसे मेरी प्रेडिक्शन है डिमांड समझतो यह कुछ है अगला सवाल है किंग हील का को चीज होनी बाकी है सो मेबी उस चीज के लिए डबी डबी यह कर सकती है एक अधर प्लैंस भी आरे निकल के सामने कि क्या मालूम रिसल मीना फोटी में रॉक रॉमन होना हो तो रॉक रिसल मीने 39 का एंड में आ जाए तो यह भी स्पेक्विलेशन से लेकिन कुछ खासा कह सकते हैं बट हां यह इगनोर भी नहीं कर सकते हैं चैनल अभी है जो लोग मुझे से क्वालू करते होगे उनको मालूम होगा कि यह किस चैनल की बात कर रहा है मैं चाहता भी नहीं कि उस चैनल को यहाँ पर प्रोमोट करूँ मैं क्योंकि मुझे उसके उपर एक new audience चाहिए अगर लोग खुद से discover करते हैं अगर आप लोग खुद से ढूंड रते हो तो अच्छी बात है मैं नहीं चाहता कि मैं ऐसे promote करूँ खुद से audience है कि तो ज्यादा बेटर होगा तो वो चैनल बस चेंज हो चुका है गेमिंग से एक दूसरे topic को पर ढूंड लो भाई अगर ढूंड सकते हो तो इसके बाद जो अगला सवाल है वो है देखने का मज़ा था तो personally मैं सिब अपने लिए बता रहा हूं यह जरूरी नहीं कि मेरे ओपिने सबसे मैच करें मेरे लिए अब मैटर ही नहीं करता है तो 40 में हो 41 में 42 में कभी ब्यों फरक ही नहीं बढ़ता मुझे personally लेकिन हमें भी हो सकता है कि मैच हो जाए बट मुझे नहीं personally I don't care अगला सवाल है साहिल समीम का एंड कहते हैं यह bro how do you think to start a wrestling channel love your videos thank you so much भाई कह रहे हैं कि मैंने कैसे सोचा कि wrestling channel सुरूगर दें तो सारे यूटूबर्स के एक channel main channel open होने से पहले multiple channels होते हैं तो मेरे भी बहुत साथ channels होते है wrestling interest तो पहले से था मुझे लगता है wrestling का जिसका भी channel उसको इंटरस्ट हो गाई तो एक वही बात आती है कहीं मैंने सुना था कि इसको पर इंटरस्ट आप उस पर वीडियो बना तो मुझे ध्याना है कि मेरा इंटरस्ट तो wrestling के अंजर है तो बस ऐसे मैंने साल्ग किया था इ इतने भी power नहीं होती है मतलब power होती है कि वो changes कर सकते हैं off script जा सकते हैं अमने देखा भी रिसेंटली बहुत off script करें ब्रॉक लिसनर बट इतनी ज्यादा भी नहीं होती है कि खुद को इंसर्ट कर सकते हो अगर डवी को लगता है कि हाँ ये चीज काफी profit करेंगी है में तो डाल देंगे लेकिन इतनी ज्यादा पापर नहीं होती है कि उस department में बिल्कुल creative में घुस जाएं लिसनर है and match में घुसा लग खुद को इतना नहीं होता है बाकि आज का जो अपना आकरी question है वो है मनोचीत करका और कहना है भाई का why WWE Cody को इतना push देता है return करने के बाद जब बाइस का कि आप difference देखो generation gap देखो Edge, Ray, Mysterio and Cody में Cody अच्छे खासी time तक अभी WWE को carry कर सकते हैं तो इनसे compare करना गलत है लेकिन हाँ भी Cody को बहुत जल्दी इतना push मिल रहा है लेकिन क्या मालने मिसके पीचे भी logic हो अभी जब तक आप देखनी सकते आगे तो कुछ पहले से negative न वीडियो आप 6 महीने बाद फिर से करेंगे एक और Q&A तब तक के लिए good bye and वीडियो रात को आ रही है तो good night आप सबको मिलते हैं अगली वीडियो में